कि एला स्ट्रेंट्स वेल्कम टू दा उनिविश्टी अकाडमी यूट्यूब चैनल तो लास्ट वीडियो में हमने पढ़ लिया था मल्टिप्लैक्सर एड वी एव इस्ट आप वह दो फोर इस्ट वन मक्स एड इस्ट वन मक्स एड विश्ट वन मक्स ठीक है अब हम देखते है कि जो वो circuit होंगे मतलब जो आपको expression होंगे उसे आप कैसे realize करोगे using multiplexer तो suppose किजिए आपको question दिया हुआ है F ABCD equal to sigma M 0 1 3 4 7 8 9 11 14 15 ठीक है यह आपको एक expression दिया हुआ है आपको इसे implement करना है by using mux multiplexer and question में given है आपको by using 16 is to 1 mux okay तो हम देखते हैं suppose इसे कैसे design करेंगे by using 16 is to 1 mux 16 is to 1 mux क्या होता है जिसमें हमार पास होगा 16 inputs and one output and number of select line will be 4 because 2 is to 2 raise to power 4 equal to 16 तो n is the 4 so number of the select lines are 4 तो यहां पर क्या है a variable कितने की दिव गिवेन हैं आपको a b c d चार वेरेबिल दिये हुए हैं तो इसका मतलब जो select line है आपकोई आपकी वो select line आप यह चार वेरेबिल ले सकते हो ठीक है तो क्या बनेगा देखी ज़रा कि अधिक है यह मैं लेडिया 16 is to 1 mux कितने इंप्ट्स होंगे 16 इंप्ट्स कि आたा श्रम बीन ओ किms एुर्ड किया लंटे अविक्ट्स इंप्स यह क्या Почему ऑ नलक है औलक है चार जोन 3ぁav meat so ठीक है जीरो आई नॉट जीरो से आई नॉट 15 तक 16 इंप्ट्स हो गए है और आउट्पूट है आपका वाई वाई लोगे या एफ ले लिए एक विली बेटर क्या आपको दिजाइन करना है तो यहां पर आपको इसको इंप्लिमेंट करना है तो नमबर वारिबल जो गिविन है उसको ही आप स्लेक्ट लाइन लोगे ठीक है अब दिखिए क्या कौन को से मीन त्रम से यह सारी मीन त्रम से और इसका फंक्शन है यह ठीक है तो यह मीन त्रम्स एक्चलिए वाट इस आप क्या मतलब है इसका इसका मतलब है A bar B bar C bar D bar है नो ABCD वेरिमन की तर्म में यही वेल्डिय वाईगी तो यह स्लेक लाइन कौन से वाली हुए कौन से कमिनिशन हुआ जीरो वाला कमिनेशन मतला फर्स कमिनेशन तो ए ए बार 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 C bar डी वार यानिके सेलेक्चिन वाली मींट्रम है ठीक है तो आप कौन सा इंपर स्लेक्ट होगा इसने इसने आपको स्लेक्ट होगा आई नॉट ठीक है अब मींट्रम आपकी है वन M1 M1 मतलब क्या हुआ सेलेक्शन लाइन तो कौन सा कॉंबनेशन 0001 मतलब कौन सा कौन सा इंपर स्लेक्ट होगा आई वन यहीं होता था जो स्लेक्शन लाइन है वही आपको यदि हम टू इस्टो नुक की बात करें तो फोर इस्टो न में कितना था आपका स्लेक्शन लाइन दो स्लेक्शन लाइन थी तो चार कॉंबनेशन थे तो पहला कॉंबनेशन पहले इ input को, फिर क्या है M3, M3 कौन सा कौन सा input लेगा I3, फिर M4, input लेगा I4, M7, input लेगा I7, I8, I9, I11, I14, I15, ये inputs लेगा वो, और इन inputs को क्या करेगा वो, वन पर सेलेक्ट कर देगा, क्योंकि ये mean terms है, तो इसमें जो output होगा, वो क्या वाता है, 1 आता है, ठीक है, यदि ये mean term आप इनको, आप के मैं में जब ट्रॉ करते थे, तो आपने देखा था, इन mean terms को जब हम प्लेस करते थे, के मैं पे, तो उसके जगे हम रखते थे 1, है ना, तो इन mean terms पे, जो F की value है, that is 1, so आप इसे लख होगे, logic 1 पर, and remaining inputs will be at logic 0, i2, i5, ठीक है, इनको आप लिजे, logic 0, logic 0 ये ground भी आप शो कर सकते हो, तो ये आपका, इस तरह से design होगा, by using, 16 is to 1 max, अब देखे, ये जो है, 4 combination, अभी से मेंचे design करना है, सब्सक्राइब, कोशन में given है, by using, 8 is to 1 max, 8 is to 1 max के तरू design करना है, ठीक है, तो 8 is to 1 max में हमार पास होती है, selection line 3, 2 is to over 3 is a 8, 3 select line होती है, तो 3 select line और यहां पर जो variable है, that are 4, यह न, 4 है, तो अब हमार पास question eyes होता है, कि हम इन में से कौन सा variable लें, to serve as selection line, ठीक है, तो उसके लिए हमार हमको 4 variable की table बनानी होगी, जो कि टुट्टे मिल होती है, क्या होता है, उसे बनानी होगी में side और ना लेती हूँ, ठीक है, यह आपकी table हो गई, तो हम क्या करता है, इसमें value रख लेता है, है, A, B, C, D, और यह किस की value है, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ठीक है, अब हमें क्या करना होगा, यदि आप ले रहे हो, B, C and D को as selection line, और A को ले रहे हो आप, टू, जिससे हमने logic 1 और 0 को शो गिया था, तो इसमें हमें क्या होगा, जब इस तरह का situation create हो जाती है, extra variable होता है एक, तो उस situation में हमार पास एक और data input हो जाता है, logic 1 और logic 0 के लाबा एक और input हो जाता है, ठीक है, तो इसमें हम कोई साभ input ले सकते हैं, let B, C and D are selection line, and A is that data input, ठीक है, तो आप लिखेंगे, A as data input and B, C, D as, बस हमारी है, यहापर 4 variable है, तो 4 variable के case में आपको पहले तो यह table बनानी होगी, 4 variable है, और 3 selection line है, तो हमारा पास situation यह है, question यह है, कि हम कौन से selection line ले, ठीक है, तो हमने ले लिया, B, C, D को selection line, और A को ले लिया, हमने data input, ठीक है, तो ऐसे question में data input नए वरिवल आ जाता है, जैसे logic 1 0 के लाबा एक और variable आ जाएगा, that is data input, तो हमारा मान रहे है, यह है, वो data input, ठीक है, अब देखिए रहा, जब इस सब्सक्राइज हो जाता है, तो आप एक टेवल और बनाते हूँ, कि देवल में क्या दिखाई है, एडिस्टो बन मक्स के थुरू बना रहे हो, मतलब कितने inputs है, 8 inputs है, तो i0, ठीक है, 8 inputs होगा है, i0 से i7 तर, तो ऊपर तो रहेंगे, इसमें, inputs, और नीचे रहे हैंगा, data input, that is a, यह एक variable है, तो इसकी value होगी, यह 1, 0 को उपर, 1 को नीचे, अब तब आप के में पड़ता आ रहे थे, जिसमें आप value रख लेते, 0, 0, 0, 1, 1, 0 इधर, और फिर 1, 1, ठीक है न, by grey code, grey code के साब से कर रहे थे, अब यहाँ पर grey code नहीं है, यह के में अपने ही है, यह multiplexer है, तो इसका method change है, क्या method है, देखे दरो, देखे, इसमें क्या करना होगा हमें, यह अभी तक आप सोच्छों कि मैं टेबल के बनवाई है आपने, है न, यह टेबल इसलिए बनवाई है, बी, सी, डी को मैंने ले लिया, selection line, ठीक है, और A को ले लिया data input, तो A की value है, तो 0 होगी या 1 होगी, तो देखे, यहां से लेकर यहां तक, कहा तक, 0 से लेकर 7 तक, यहां पर value है A की 0, और 8 से लेकर 15 तक value है 1, ठीक है, तो 0 मैंने यहां place किया है, और 1 नीचे किया है, तो 0 की time में कौन से numbers आ रहा है, 0 से लेकर 7 तक, तो 0 से लेकर 7 तक number मैंने 0 की line में place कर दिया है, और 1 की line में कितने number आ रहा है, 8 से लेकर 15 तक, तो 8 से लेकर 15 तक number मैंने 1 की line में place कर दिया है, बढ़ानी होगी फोर वैरेवल के कॉमिनेशन वाली 16 वाली क्लियर है जीरो और बन जीरो कहां से है जीरो से लिकाइवन तक तो जीरो से लिकाइवन तक नमबर आगए बन है आपका एससे लेकर 15 तर्टव ऐसले कि 15 तर्व नम्बर आ दें चिलिए रहे जब यहाँ तक आप बना लेते हो तो कोश्चन बहुत सिंप्ली हो जाता है सिंपलर हो जाता है अब बहुत इज़ी है सिंपल अब आपको जो में टुम से उसको मार्क करना है हाब एस सरकल 0 1 3 4 7 8 9 11 14 50 ठीक है जो में में ट्रम सी आपने सर्क्ल कर दिया आप क्या करना है जहां पर भी दो सर्क्ल है वो वैल्य हो जाएगी 1 क्यों ऐसा क्यों होगा क्योंकि जो दोनों जो वैल्यू है उनका एडीशन होड़ा है यह जो वैल्यू है यह क्या दिनूट कर रही है यह वैल्यू एक ही है यह क्या दिनूट कर रही है यह वार और यह वाली वैल्यू क्या दिनूट कर रही है इसके लाइन में है मतलब ए तो फ्लस फन कि ठीक है तेशी अपने प्लेस कराया है यहां भी 2 तो सब्सक्रांगे तो यू है टुब्लेफ टू लेस्ट फ़ान जाप एक भी सर्कल्ष नहीं का वहां प्लेस कर औरी जीरू क्योंकि उसमें आपका ना तो यह selection हुआ ना यह selected हुआ तो value आगी 0 यहां पर आपका आगया 1 यहां पर सर्फ उपर वाला सरक्ल है वाला value क्या है इस वाले उपर की 0 के लाइन मारा है मतलब A बार यह 0 यह A और यह 1 ठीक है तो यह आपका इस सरह से आप इस टेविल को बनाओगे एंड नौ डिजाइन मल्टिप्लेक्सर 8 इस टू 1 मक्स किते इंपूर्स होंके 8 इंपूर्स सेलेक्शन लाइं थ्री है जिसको में लिए है बी-सी-डी और आउपट ले लिए हमने वाई या एस अब दीकिए और इनट वैल्यू कितने आ रही है रहे है और रवन किसकी आ रही है आई 3 और वन किसके आ रही है आई इसेवन इनको सबको आपको लॉजिक जोन प्रकनेक्ट करना है ओके झीरो किसकी आ रही है i2 की और i5 इसको आपके करना है ground या logic 0 अब a बार और a एक इसकी आरी i6 i6 पर है a ठीक है जो मैं आप सभी कह रही थी कि logic 1 logic 0 के लावा एक और variable आ गया एक और प्रम आ गई that is data input तो आप यहां पर इसे इससे करेक्ट करोगे i6 को क्योंकि i6 के value आ रहे है और i4 के value आ रहे बार तो यहां पर आप लगा दोगी एक not gate और इसे करेक्ट कर दोगे i4 से very easy very clear I think आपको सब को सब्सक्राइब क्लियर हो गए होंगे कि इस table का मतलब किया है यह table कैसे बनी है और इससे हम कैसे circuit बनाएंगे मल्टिब्लक सब्सक्राइब तो यह आपको बन गया आप लेकर abc को selection line ले लो दैन कब तब क्या होगा यदि आप abc को selection line ले देते हो और d को आप यहां पर एक ही जगह रखते हो तब आपके जो numbering है यह change हो जाएगी क्यों क्योंकि जो डी की value है वो 0 है कहां पर 0 पर 1 है कहां पर 1 पर फिर 0 0101 ही सब्सक्राइब कर सकते हो कुछ फिक्स नहीं है और यह इस तरह साब इस टेबल के साब से मैंस कर सकते हो कुछ फिक्स नहीं है आप यहां पर किसी को भी डेटा इंपुट ले सकते हो और किसी को भी सेलेक्शन लाइन ले सकते हो अब देखें अम डिजाइन करते हैं इसी कोश्चन को बाई यूजिंग फोर इस्टो वन मक्स अब तो और कंप्लेक्स हो जाएगा क्योंकि फोर इस्टो वन मक्स पे सेलेक्शन लाइन सर्फ दो होती है ठीक है और वेरेवल है मेरे पास चार ठीक है तो आप किसी को भी ले लिजिए सपोस्पोस मैंने ले लिया A, B को as selection line ठीक है और C, D को ले लिए मैंने as data input ठीक है तो आप देखे ज़रा 4 इस्टो वन मक्स है मतलब 4 inputs and 1 output तो चार इंपूट है I0, I1, I2, I3 A, B को तो आपने ले रखा है selection line ठीक है तो data input क्या है C and D, you will place C and D here value होगी, not like came up, not like came up, value होगी 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1, ठीक है 0, 1, 2, 3 आप देखें, numbering की बात आजाते है फिर से, फिर से हम stable के help लेंगे तो 00, cd की value, cd पर आता है, cd की value, 00, पर क्या है number 0, ठीक है 00, 01, 10, 11, पर number है 0 से लेकर 3 तक, दिख रहा है आपको, 0 से लेकर 3 तक, फिर है आपका 00, से लेकर 11 तक, 4 से लेकर 7 तक तो 00, 01, 10, 11, numbering क्या हो गई, 0, 1, 2, 3, ठीक है, numbering हो गई, 0, 1, 2, 3 फिर, 00, 01, 10, 11, numbering क्या है, 4, 5, 6, 7 4, 5, 6, 7 फिर क्या numbering है, इसी को हम rearrange कर रहे हैं, फिर क्या है numbering, 00, 11, तक, 8 से 11 8, 9, 10, 11, ठीक है, फिर है क्या है, यह है, फिर है 12, 13, 14, 15, ठीक है, अब तो बहुत एजी हो गया, अब तो आपको सिंप्ली मार करना है में जर्म्स को, 0, 1, 3, 4, 7, 8, 9, 11, 14, 15, ठीक है, अब अब आपका चुकी, यह थोड़ा सा अब आपको अलग से करके से देखा होगा, आप मैं स्टेविल को रफ कर देती हूं, ठीक है, तो देखिए, 0 पर है, 1 पर है और 3 पर है, तो वैल्यू क्या बनेगी, आई नोट के लिए, एक्सप्रेशन निकाल रही हूं मां, आई नोट के लिए, आई नोट के लिए, 0 के मतलब, 0, 0 मतलब, C बार D बार, प्लस, 1 के लिए, 0, 1 मतलब, C बार D, 1, 1 मतलब, C बार D, अभी से आप सिंपल, एड करोगे, 0 को, ठीक है, तो लाइक बुले हैं, जब रहा, C बार कमन ले लिया, एंड दी ब्लस, दी बार इस दा, 1, ठीक है, D ब्लस, दी बार इस दा, 1, तो वैल्यू आ गई, C बार, प्लस, C, D, अभी हाप आप डिस्टिबिटी बला लगाओ, C बार प्लस, C, C बार प्लस, D, C बार प्लस, C is the 1, एंड C बार प्लस, D is the expression for I0, नाउ for I1, I1 के लिए क्या है, 4 and 7 का एडिशन, 4 का 7, 4 का मतलब, C बार, C बार, C बार, 7 का मतलब, C, D, तो यह दिख रहा है, आपको कौन सा गेट आ गया, नौर गेट, एक्स नौर गेट, स्वरी, C, D, प्लस, C बार, D, बार इस दा, एक्स नौर गेट, I2 के लिए निकालो, expression, सेम रहेगा, 8, 9, 11, जो I, नोट के लिए था, वही I2 के लिए रहा है, तो इसी को मैं, chatting, के लिख देती हूँ, ओपर एक्स प्लस, होऊं यह मतलब, c d bar plus c d ठीके न? c d bar plus c d कितना आगया? c common लिलिया d plus g r is the 1 तो expression is the c अब आप इसको implement कर लो by using mux 4 is to 1 mux char input तो दो select line sorry a b selection line ले रखिया हमने पर output है आप का y, i note की value कितने आगया? c bar plus d तो c bar plus d आपको यहापे circuit बनाना होगा ठीके न? c bar यहाप न ओट लगा दिया और d दोनों का और हो रहा है तो और गेट लगा दिया आपने and that is your i note जो i note है भई है i2 है तो i note दोनों को connect प्रदी आपस में और i1 कितना है? i1 है आपका c d का x nor c ले लिया यहाँ से और d ले लिया और यहापे लगा दिया हमने x nor ठीक है? x nor लगा दिया अब है आपका i2 i2 हो गया i3 है आपका c only c ठीक है? तो यह आपका i3 हो गया c बना दिया आपने हापे ठीक है? तो यह आपका a-b selection line हो गया data input हो गया cd तो इस तरह से design हो गया आपका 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 में अपका तरहह में को ओष्रा मीक म् इस का धर शवस्जाए को चinku है प jut है दिया?